नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान की परंपरागत विधानसभा सीट बुधनी से बीजेपी ने विदिशा के पूर्व सांसद रमाकांत भार्गव को उम्मीदवार बनाया है। इस सीट पर टिकट की रेस में शिवराज के बेटे कार्तिकेय का नाम भी था। अब भार्गव को टिकट मिलने के बाद कार्तिकेय की प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने कहा कि दादा रमाकांत भार्गव पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं। पार्टी ने उन्हें टिकट देकर सही फैसला किया है। भोपाल में कार्तिकेय सिंह चौहान ने मीडिया से कहा, मैंने कभी भी इस मंशा के साथ काम नहीं किया कि मुझे कभी टिकट मिले। बुधनी के लोगों के पास जाने के लिए मुझे किसी टिकट की आवश्यकता नहीं है। मैंने पहले एक आम कार्यकर्ता के रूप में उनके लिए काम किया है। कार्तिकेय ने कहा कि हम लोग एक विचारधारा से जुड़े हुए लोग हैं। यहाँ पर व्यक्तिगत इच्छाएं मायने नहीं रखती। अगर कुछ मायने रखता है तो वह ये विचार है जो पार्टी के प्रत्येक कार्यकर्ता को एक माला की तरह पिरोकर रखता है। इसी विचार के लिए हम लोग काम कर रहे हैं और करते रहेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।